क्रिश और स्टॉकर की हुई हाथा पाई क्रिश ने मांगा बिर्जू से मदग काले स्टीविशो सुहागन की एपिसोड में जैसा कि हमने देखा कि बिंद्या और क्रिश अपने हनीमून के लिए गुआ पहुँच चुके है पहले तो इन दोनों के बीच में बहुत सारे रोमैंटिक मोमेंट्स दिखाये जाते हैं लेकिन इनी रोमैंटिक मोमेंट्स के बीच में कहीं न कहीं क्रिश के उपर हमला होता है कभी क्रिश के उपर काच गिर जाता है तो कभी बिंदिया को ऐसा लगता है कि कोई उसे टच कर रहा है जब बिंदिया का डर हद से जादा बढ़ जाता है और क्रिश को ये नजर आता है कि कोई तो बिंदिया के आसपास है तो क्रिश बिंदे के बातों को seriously लेता है और stalker का पीछा करता है क्रिश और stalker के बीच में हाता पाई भी होती है लेकिन इससे पहले कि क्रिश stalker का चहरा देख पाई वो stalker क्रिश के ओपर red chili powder डाल कर भाग जाता है विलकरश बिंदे के पास वापस आ रहा होता है कि तब ही बिंदिया और करश को बिर्जू मिल जाता है जब दोनों बिर्जू से पूछते हैं कि बिर्जू यहां क्या कर रहा है तो बिर्जू कहता है कि वो किसी क्रिमिनल को पकड़ने के लिए गुआ आया है फिलहाल बिंद्य और कृष को इस बात पर शक नहीं हुआ है कि स्टॉकर कोई और नहीं बलकि बिर्जू ही है अब बिंद्य और कृष तो बिर्जू से मदद मांग रहे है आपको क्या कुछ कहना इस पूरी अपडेट को लेकर आप अपना उपिनियन हमें कॉमेंट के जरीए जरूर बताईए और साथी टेलेविजन से जुड़ी सभी लेटस्ट अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को